चैप्टर का नाम है natural resources vegetation and wildlife. ये सोशल साइंस का थर्ड चैप्टर है जियोग्राफी का, ठीक है। ये चैप्टर हम आज करेंगे। उससे पहले बच्चों आपने ये वीडियो पूरा देखना है और वीडियो को शेयर भी करना है। मुझे कमेंट करके बताना है आपने कि किस किस ने वीडियो पूरा देखा और वीडियो को शेयर किया। चलो चैप्टर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या है, नेचुरल VEGETATION. NATURAL VEGETATION क्या होती है? VEGETATION का मतलब यहाँ पे है पेड़ पौधे जो, ठीक है, और NATURAL VEGETATION का मतलब होता है जो पेड़ पौधे अपने आप लग जाते हैं, जैसे कि जंगल, ठीक है, उन्हें कोई लगाता नहीं है, ये प्रकृति नेचुरल ही अपने आप लगते हैं, उसको बोलते हैं natural vegetation. The assemblage of plant species, अलग अलग तरह के प्लांट जब इकट्ठे कहीं पे लगते हैं, and in an environment is known as natural vegetation, ठीक है। इसे आदमी नहीं लगाता, ये अपने आप ही नेचर में जंगल वगैरह ये अपने आप लगते हैं, और वहाँ पे जो पौधे पाए जाते हैं अलग अलग तरह के पेड़ पौधे, ठीक है, उसी को क्या बोलेंगे हम, NATURAL VEGETATION बोलेंगे। और NATURAL VEGETATION में क्या क्या आएगा, फॉरेस्ट आ गए, जंगल आ गए, घास के मैदान आ गए, और सर्प्स वगैरह, झाड़ियाँ वगैरह आ गई, ठीक है। ये सब क्या है, NATURAL VEGETATION है, ये अपने आप लगती हैं, इनको आदमी नहीं लगाता, ठीक है। नेक्स्ट है temperature and rainfall are two important factor for growth of plant, ठीक है। दो फैक्टर हैं भाई, एक है टेम्परेचर, दूसरा है रेनफॉल। रेनफॉल का मतलब आपको पता होगा बारिश, वर्षा, ठीक है। तो एक तो टेम्परेचर और एक रेनफॉल, ये इन दोनों चीज़ों पे डिपेंड करता है कि ग्रोथ ऑफ प्लांट, कि प्लांट वहाँ पे किस टाइप के लगेंगे, कितने लंबे होंगे, कितने बड़े होंगे, ठीक है, उनकी जड़ें कैसी होंगी, ठीक है, उनका आकार कैसा होगा, ये सब किस पे डिपेंड करेगा, टेम्परेचर और रेनफॉल पे, ठीक है। जिस एरिया का टेम्परेचर और रेनफॉल अलग होगा वहाँ पे अलग तरह के पेड़ पौधे होंगे, और जिस एरिया का थोड़ा अलग होगा, जहाँ पे ठंड होगी वहाँ पे अलग तरह के लगेंगे, जहाँ पे गर्मी होगी वहाँ पे अलग तरह के पौधे लगेंगे, जहाँ पे बरसात ज़्यादा होगी वहाँ पे अलग तरह के पेड़ पौधे लगेंगे, ठीक है, जहाँ पे कम होगी अलग तरह के लगेंगे, ठीक है। अब वही हम समझते हैं, अगर कहीं पे है हैवी रेनफॉल, अगर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, सारा साल बारिश होती है, तो वहाँ के जो जंगल होंगे वो क्या होंगे, थिक और डेंस, बहुत ही क्या होंगे, डेंस होंगे, बहुत ही घने जंगल होंगे वहाँ पे, ठीक है। तो अगर ये तो हैवी थी, अगर उससे कम हो, डिक्रीज हो बारिश, उससे थोड़ी कम हो, तो कैसा होता है भाई, साइज और कंसंट्रेशन ट्री रिड्यूस। अब क्या भाई, पेड़ों का साइज भी कम हो जाएगा, ठीक है। रेनफॉल जहाँ पे ज़्यादा होती है वहाँ पे तो बड़े बड़े पेड़ होंगे, ठीक है, और रेनफॉल जहाँ थोड़ी कम होती है वहाँ पे साइज भी पेड़ों का कम हो जाएगा, और इतने डेंस नहीं होंगे जितने डेंस ये, इतने घने जंगल वो नहीं होंगे, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट है लो रेनफॉल। अगर कहीं पे बहुत ही कम बारिश होती है तो वहाँ पे एक तरह का डेजर्ट हो जाएगा, ठीक है, अ, रेगिस्तान, तो वहाँ पे छोटी छोटी झाड़ियाँ लगेंगी और छोटे छोटे पेड़ लगेंगे, ठीक है। और अगर कहीं का कोल्ड रीजन है, ठंडा है कहीं पे, तो वहाँ पे क्या होगी, scatter patches in the form of mosses and lichens, वहाँ पे लाइकेंस वगैरह, ठीक है, और फैले होंगे वहाँ पे पेड़, पेड़ पौधे, ठीक है, पैचेस में वो लगेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट में है classification of forest. Classification of forest, forest कितनी तरह के होते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पेपर में आ सकता है, इसको अच्छे से कर लेना, ठीक है। अब समझेंगे हम, ठीक है, classify on the basis of location, किस किस पे हम क्लासीफाई करेंगे इसको, लोकेशन और क्लाइमेट, ठीक है। दो चीज़ें हैं, लोकेशन की वो कहाँ पर है और वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, इस पे डिपेंड करता है। Forest can be divided into three broad type, तीन टाइप में हमने फॉरेस्ट को बांट दिया है, ठीक है। पूरी दुनिया के फॉरेस्ट को हमने तीन टाइप में बांट दिया है। पहला फॉरेस्ट है ट्रॉपिकल हार्डवुड फॉरेस्ट, ठीक है। दूसरा है मेडिटेरेनियन फॉरेस्ट, तीसरा है टेम्परेट सॉफ्टवुड फॉरेस्ट, ठीक है। अब इन तीनों फॉरेस्ट के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। पहला है tropical hardwood forest. Tropical hardwood forest, अब इसको भी हमने दो पार्ट में बांट दिया है on the basis of temperature and rainfall, ठीक है। जो पहली टाइप है उसका भी हमने दो पार्ट बना दिए, ए और बी, ठीक है। और ये किस किसके बेस पे बनाया है, टेम्परेचर और रेनफॉल है, ठीक है। अगर टेम्परेचर का डिफरेंस है तो थोड़ा सा थोड़ा इनमें डिफरेंस आ जाएगा जंगलों में, ठीक है। तो क्या है पहला, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, पहला है इसमें ट्रॉपिकल हार्डवुड फॉरेस्ट का पहला पार्ट क्या है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, और दूसरा है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, ठीक है। एवरग्रीन देखो, एवरग्रीन जो हमेशा हरे रहें, सदाबहार, ठीक है। और डेसिडियस का मतलब होता है जिसके पत्ते झड़ जाते हैं, ठीक है। इंग्लिश में डेसिडियस का मतलब होता है जिसके पत्ते झड़ जाते हैं, ऐसे पेड़। और एवरग्रीन का मतलब जो हमेशा हरे रहते हैं, पूरे साल हरे रहते हैं, ठीक है। आप पढ़ते हैं इसके बारे में डिटेल में, इसका ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट क्या होते हैं, also known as tropical rain forest, इसको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं। रेन फॉरेस्ट क्यों कहा, क्योंकि इस एरिया में जहाँ पे जंगल होते हैं वहाँ पे सारा साल बारिश होती है, सारा साल रेनफॉल होती है, ठीक है। और all the forest of trees of forest do not shed their leaves, और इस ये इन जंगलों में जो पेड़ होते हैं वो एक साथ अपनी पत्तियाँ नहीं गिराते, ठीक है, एट the same time. कभी कोई पेड़ गिराता है जैसे, और कभी कोई पेड़ गिराता है पत्तियाँ, ठीक है। तो ये जंगल हमेशा क्या लगते हैं भाई, एवरग्रीन लगते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो एवरग्रीन फॉरेस्ट क्यों कहते हैं उनको, क्योंकि ये जो पेड़ होते हैं इन जंगलों में जो पेड़ पाए जाते हैं ये एक साथ अपनी पत्तियाँ नहीं गिराते, कोई पेड़ अलग सीजन में गिराता है, कोई पेड़ अलग सीजन में, तो इसका मतलब ये है कि वो हरे भरे दिखाई देते हैं, ठीक है। आगे है इसका, ये पाए कहाँ जाते हैं, Ivory Coast, Ghana, Nigeria, Cameroon, Gabon in Africa, ठीक है। ये अफ्रीका के ये जो देश हैं इनमें ये पाए जाते हैं। और इंडिया में कहाँ मिलते हैं, इंडिया में मिलते हैं वेस्टर्न घाट पे, ठीक है। इंडियन में मिलेंगे वेस्टर्न घाट में।
तो मैं आपको ये वेस्टर्न घाट दिखाता हूँ इंडिया में कहाँ है। देखो ये जो केरल का एरिया है ना, केरल के यहाँ से केरल से शुरू करो आप, ये केरल से शुरू करके ऐसे ये यहाँ तक, ठीक है। ये क्या है, वेस्टर्न घाट है। यहाँ पे क्या पाए जाते हैं भाई, ये वाले जंगल पाए जाते हैं, ठीक है, ये वाले फॉरेस्ट पाए जाते हैं। और कहाँ मिलते हैं भाई, अंडमान एंड निकोबार, अंडमान निकोबार में मिलते हैं, ठीक है। अंडमान निकोबार में यहाँ पे है अंडमान निकोबार, ठीक है, यहाँ पे मिलते हैं। और कहाँ भाई, केरला में और नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट क्या है इंडिया का, ये जो है आसाम, मेघालय, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है, ठीक है। एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ मिलते हैं, एक तो इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में मिलते हैं, और ये क्या है, वेस्टर्न घाट है, ठीक है, इसका नाम है वेस्टर्न घाट, यहाँ पाए जाते हैं, केरला में पाए जाते हैं, ठीक है, अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये जंगल यहाँ पे मिलते हैं और यहाँ पे सारा साल लगभग बारिश होती है, बड़ी ज़ोरदार बारिश होती है, ठीक है। और heavy rain and well distributed rainfall, ठीक है, और हॉट क्लाइमेट, गर्म क्लाइमेट होता है और सारा साल लगभग वर्षा होती है, और 200 सेंटीमीटर तक यहाँ पे क्या होती है भाई, बारिश होती है, ठीक है। और टॉल ट्रीज होते हैं, ये बहुत लंबे पेड़ होते हैं, कितने लंबे होते हैं, 60 मीटर तक चले जाते हैं ये, ठीक है, बहुत लंबे होते हैं। Several species of tree in single area, और थोड़े से ही एरिया में, सिंगल एरिया में ही कई तरह के पेड़, कई तरह के अलग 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 तरह के पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है। डेंस ग्रोथ और VEGETATION, बहुत ही घने जंगल होते हैं, और इनकी पत्तियां क्या होती हैं, ब्रॉड लीव्स होती हैं, चौड़ी चौड़ी पत्तियां होती हैं। क्यों होती हैं चौड़ी पत्तियां, क्योंकि यहाँ पे बारिश बहुत होती है और पानी को जब ज़्यादा पानी मिल जाता है पेड़ को तो वो अपनी पत्तियों से उस पानी को क्या कर देता है, छोड़ देता है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। सरप्लस जो मॉइस्चर होता है उसको अपनी पत्तियों के द्वारा छोड़ देता है, उसको ट्रांसपीरेशन कहते हैं, ठीक है। अब ट्रीज क्या, ट्रीज कौन कौन से, महोगनी, इबोनी, रोजवुड, रबर और पाम के ट्रीज, ठीक है, यहाँ इन जंगलों में मिलते हैं। और एनिमल कौन से मिलते हैं, एलिफेंट, लेमर, मंकी और डियर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं कौन से हैं। नेक्स्ट का बी पार्ट है, उसी का ही ट्रॉपिक, ट्रॉपिकल का, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। ये क्या, ये क्या होते हैं, इन जो फॉरेस्ट को क्या कहते हैं, मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं, ठीक है, मानसून फॉरेस्ट, ठीक है। अब जैसे इंडिया में मानसून कब आता है भाई, और ये पाए कब जाते हैं, ये पाए कहाँ जाते हैं, चाइना, साउथ चाइना में, इंडिया में, म्यांमार में, ईस्ट ब्राज़ील में, सेंट्रल पार्ट ऑफ अमेरिका में ये पाए जाते हैं। क्लाइमेट क्या होता है, वार्म होता है, यहाँ पे गर्म होता है, with distinct wet and dry season, और वेट सीजन भी आता है, ड्राई सीजन भी आता है, ठीक है। जैसे अगर इंडिया की बात करें तो जो जितना भी अपना आ, ये वाला एरिया है, आप लगाओ जहाँ पे ये मानसून आता है, ठीक है, लगभग अपना ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला एरिया क्या है, यहाँ पे क्या आता है भाई, मानसून आता है, आपको पता है, जुलाई अगस्त, जून जुलाई अगस्त सितंबर, ठीक है, ये तीन चार महीने होते हैं, मानसून आता है। और यहाँ पे ये जंगल, इंडिया के इस पार्ट में ये जंगल पाए जाते हैं।
Summer rainfalls in June, rainfall कब होती है? जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर में होती है और 100 से लेकर 200 सेंटीमीटर तक बारिश होती है। VEGETATION not as dense, इतनी घनी नहीं होती जितनी कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन में घनी होती है VEGETATION। इतने घने जंगल नहीं होते जितने कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में, क्योंकि वहाँ पे क्या होती है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में तो बारिश बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए जंगल भी घने होते हैं। इनकी भी ब्रॉड, ब्रॉड साइज लीव होती है और मीडियम साइज लीव, दोनों तरह की लीव्स ये हो, होती हैं इनकी। शेड लीव्स ड्राई सीजन, और ड्राई सीजन में जब बारिश नहीं होती उस सीजन में वो यानी कि गर्मियों में वो क्या कर देते हैं भाई, अपनी पत्तियां क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं, गिरा देते हैं वो पेड़, और कंजर्व मॉइस्चर। इससे क्या होता है, उनका जो पौधों का जो ड्राई सीजन में मॉइस्चर कम नहीं होता, ठीक है। अब देखो ये वाले जो पेड़ थे, दूसरे रेनफॉल वाले पेड़ थे जो जहाँ पे रेनफॉल ज़्यादा होती है, उन वो तो क्या भाई पानी को छोड़ते हैं, ठीक है, क्योंकि उन्हें ज़्यादा पानी मिल जाता है, पानी पत्तियों के द्वारा पानी को छोड़ते हैं। यानी कि पत्तियां सिर्फ पेड़ के लिए खाना नहीं बनाती, पत्तियां पानी को छोड़ने का काम भी करती हैं अगर एक्स्ट्रा पानी आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे तो क्या हो गया अभी सूखे का सीजन आ जाएगा जब, तो पेड़ को पानी की ज़रूरत है मगर पानी तो है नहीं, तो वो क्या करेंगे, अपनी पत्तियों को गिरा देंगे। पत्तियों को गिराने से क्या है, जो उन पेड़ के अंदर जो पानी है आप लगा लो जिसका उसने यूज़ करना है, वो अब एटमॉस्फेयर में नहीं जाएगा, क्योंकि पत्तियाँ क्या काम करती हैं, पानी को छोड़ती हैं एक तरह से, ठीक है। अब हाइट इसकी 30 से 40 मीटर तक हाइट्स हो सकती है। और पेड़ कौन कौन से हैं, साल, टीक, सैंडलवुड, बैम्बू, शीशम और यूकलिप्टस। यूकलिप्टस आपको पता है क्या बोलते हैं उसको, सफ़ेदा बोल देते हैं, ठीक है, सफ़ेदे के पेड़, ठीक है। तो ये पेड़ यहाँ पे पाए जाते हैं। और एनिमल कौन कौन से, लायन, टाइगर, एलिफेंट और रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स क्या होते हैं, आ, आ, मतलब छिपकली टाइप के, छिपकली, सांप, ठीक है, इस तरह के रेप्टाइल ये पाए जाते हैं इन जंगलों में, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में आ गया मेडिटेरेनियन फॉरेस्ट, ठीक है। अब ये क्या है, located region around the Mediterranean Sea, ठीक है। ये एक क्या है, समुद्र का नाम है। इसके चारों तरफ जो भी है, जैसे मान लो ये समुद्र है, इसके जो किनारे हैं, समुद्र के जो किनारे हैं, यहाँ पे ये क्या पाए जाते हैं, इसके किनारे जो भी देश हैं वहाँ पे ये जंगल पाए जाते हैं। कहाँ पे पाए जाते हैं, सोर्स ऑफ यूरोप, यूरोप के किनारे पे, Asia, South, South Africa, north west part of South America, ठीक है। तो ये वाला जो मेडिटेरेनियन जो सी है वो इन सब देशों को, इन सब जो महाद्वीप हैं इनको ये टच करता है। तो यहाँ पे जो भी पाए जाते हैं वो जंगल क्या, उसको बोलेंगे मेडिटेरेनियन फॉरेस्ट, ठीक है। अब क्या होता है, यहाँ पे ड्राई समर होता है, सूखा हुआ बारिश नहीं होती गर्मियों में, और मॉडरेट रेनफॉल इन विंटर, और सर्दियों में बारिश होती है बिल्कुल, मतलब ना ज़्यादा ना कम, ठीक है, मॉडरेट होती है, ना मॉडरेट का मतलब ना ज़्यादा ना कम, ठीक है। सर्दियों में बारिश होती है।
Trees widely scattered and have spiny waxy spiny का मतलब हो गया निडल टाइप ऐसे। बिल्कुल एकदम से ऐसे तिखे तिखे से उसके क्या होते हैं, पत्ते होते हैं। वैक्सी मोम जैसे मोम सा लगता है अगर उसको छुओगे, छोटे पत्ते होते हैं और लेदरी टेक्सचर लीव्स होते हैं, जैसे लेदर की तरह, जैसे ऐसे लगेगा कि वो लेदर के बने हुए हैं, ठीक है। लॉन्ग रूट होती है इनकी और थिक बार्क होती है। लॉन्ग रूट लॉन्ग रूट का मतलब उनकी जड़ें बहुत ही क्या होती हैं, नीचे तक होती हैं, क्योंकि देखो पानी तो ज़्यादा वहाँ पे गर्मी में होता नहीं तो जड़ें नीचे तक जाती हैं, नीचे से पानी ले लेती हैं वो। थिक रू थिक बार्क और उनकी जो छाल होती है, छाल आपको पता है ना पेड़ के ऊपर जो जैसे हमारी खाल होती है वैसे पेड़ों की क्या होती है, छाल होती है, ठीक है। Due to the above features trees able to retain moisture in summer season, ठीक है। अब इनकी पत्तियाँ क्योंकि ऐसी होती हैं, कैसी होती हैं, स्पाइनी होती हैं, वैक्सी होती हैं, स्मॉल होते हैं, लेदरी टेक्सचर होती हैं, इसलिए क्या होते हैं भाई समर सीजन में वो क्या भाई मॉइस्चर को रिटेन कर लेते हैं। जितनी छोटी पत्तियाँ होंगी उतना मॉइस्चर को वो रिटेन करेंगी, ठीक है। इसीलिए क्या भाई जो रेगिस्तान वगैरह में जो पौधे पाए जाते हैं उनकी तो पत्तियाँ बिल्कुल ही कम होती हैं, ठीक है, और कांटे लगे होते हैं उस पर, ताकि वो, क्योंकि वहाँ पे पानी तो होता नहीं, तो पौधे को अपना मॉइस्चर बचाना है, मॉइस्चर बचाने के लिए वहाँ पे क्या भाई पत्तियाँ लगभग ना के बराबर ही होती हैं, ठीक है। तो जितनी छोटी पत्तियां होंगी उतना मॉइस्चर बचेगा, ठीक है। ट्रीज, ट्रीज में क्या आ गया भाई, कॉर्क आ गया, ओलिव आ गया, सिट्रस, सिट्रस क्या आ गया, फ्रूट आ गया। देखो ये कॉर्क का पेड़ आपको याद होगा, हमने चैप्टर किया था, ठीक है। उसमें क्या किया था, रॉबर्ट हुक ने कॉर्क की छाल ही ली थी, कॉर्क की बारक ही ली थी और उसको माइक्रोस्कोप में देखा था जब, तो उसने क्या देखा था, उसने देखा था कि वो उसमें क्या बनी हुई है, सेल्स बनी हुई है, ठीक है। तो उसने रॉबर्ट हुक ने क्या भाई सेल्स की खोज की थी, यही पेड़ था वो, कॉर्क की छाल ली थी उसने, ठीक है, और उसको माइक्रोस्कोप में देखा था। अब एनिमल्स, एनिमल में कौन कौन से पाए जाते हैं, यहाँ पे मॉन्क सील पाया जाता है, सील आपने देखी होगी, डिस्कवरी चैनल देखा होगा, तो सील क्या होती है, समुद्र में पाई जाती है। और बारबरी मकैक, मकैक क्या होता है, मकैक होता है बंदर, ठीक है, जैसे हमारा यहाँ पे बंदर होता है उसको मकैक होता है। ग्रीक टॉर्टोइज कछुआ, ठीक है। और लिंक होती है, लिंक क्या होती है, एक तरह की डिस्कवरी में देखना आप, डिस्कवरी चैनल पे लिंक होती है, एक तरह की बिल्ली होती है, ठीक है। और great bustard etcetera, great bustard होता है एक पक्षी होता है बड़ा सा, ठीक है। तो ये हमने कर लिया इसका दूसरे, दूसरी टाइप के जंगल। अब तीसरी टाइप के जंगल है, लास्ट टाइप क्या है, टेम्परेट सॉफ्टवुड फॉरेस्ट। ये क्या होता है, नोन एज कॉनीफेरस फॉरेस्ट, ठीक है, क्योंकि जो इनकी जो शेप होती है वो कोन की तरह होती है, जैसे जोकर की टोपी होती है या आइसक्रीम होती है, इस टाइप के होते हैं, कोनिकल होते हैं, ठीक है। ये कोनिकल शेप के होते हैं, इस टाइप के जंगल होते हैं, ठीक है। आपने जोकर की टोपी देखी होगी या आइसक्रीम देखी होगी या कीप देखी होगी, इस टाइप की इनकी शेप होती है, इसीलिए इनको कोनिफेरस फॉरेस्ट भी कहते हैं। फाउंड इन हायर, बहुत ऊंच, ये कहाँ पाए जाते हैं, भी पहाड़ों पे पाए जाते हैं, यूरोप, एशिया, नॉर्थ कनाडा वगैरह में, ठीक है। और इंडिया में कहाँ भाई, southern slope of Himalaya known as mountain forest, इसलिए इनको माउंटेन फॉरेस्ट भी कहते हैं। कहाँ पाए जाते हैं इंडिया में, ये देखो इंडिया में कहाँ पाए जाएंगे, यहाँ पे पाए जाएंगे, ठीक है, इन इस एरिया में, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया और ये जम्मू कश्मीर वगैरह में ये पौधे पाए, ये पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है। और found in colour, found in colder region, ठंडे जगह पे मिलते हैं। Hence the received in the form of snow in winter, ठीक है। और स्नो के द्वारा वो ले लेते हैं जो भी उसने पानी वगैरह लेना हो। Tree tall and conical in shape, tree बड़े बड़े ऊँचे ऊँचे होते हैं और कोनिकल इन शेप होते हैं, ठीक है। आप कभी शिमला घूमने गए हों या उत्तराखंड में मसूरी घूमने गए हों या कश्मीर घूमने गए हों तो आपको वैसे पेड़ दिखाई देंगे, बड़े बड़े पेड़ आपको दिखाई देंगे और उनकी शेप क्या होगी, कोनिकल शेप होगी। Due to their shape the snow can not, और ये जो कोनिकल शेप है इनको किससे बचाती है, क्योंकि वहाँ बर्फ़ पड़ती है इसलिए उनके पत्तों पर अब वो बर्फ़ नहीं ठहर सकती। देखो जैसी बर्फ़ गिरेगी ऐसे ऐसे वो फिसल जाएगी, नीचे आ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए उनकी कोनिकल शेप होती है, ठीक है। Trees do not shed, shed, ये अपनी पत्तियाँ नहीं छोड़ते और हमेशा क्या दिखते हैं भाई, एवरग्रीन दिखते हैं। ट्री कौन कौन से, पाइन, फर, स्प्रूस, देवदार, फर, चेस्टनट और वॉलनट, ठीक है। वॉलनट तो आपको पता होगा, अखरोट, ठीक है। ऐसे पेड़ ये वहाँ पाए जाते हैं और इनकी कमर्शियल इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। कमर्शियल इंपॉर्टेंस यानी कि इससे क्या बनता है, प्लाईवुड, जो भी हमारे दरवाजे वगैरह बनते हैं, पल्प बनता है, पल्प से क्या बनता है, कागज़ वगैरह बनता है, ठीक है। और एनिमल, एनिमल कौन से, कश्मीर स्टैग पाया जाता है, स्पॉटेड डियर, एंटीलोप मिलेगा, स्नो लेपर्ड मिलेगा और टाइगर मिलेगा, ठीक है। ये यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो भाई, नेक्स्ट में क्या है, एडवांटेज ऑफ फॉरेस्ट। फॉरेस्ट की क्या एडवांटेज है, फ़ायदे क्या हैं भाई, तो survival of life on earth, पौधों से ही, जो पेड़ पौधों से ही हमारी लाइफ है इस अर्थ पे। ऑक्सीजन देते हैं, आपको पता है, हैबिटेट और, और एनिमल के लिए क्या देते हैं भाई, हैबिटेट देते हैं, जगह देते हैं। लिवलीहुड, कई कईयों का तो जंगल से ही गुजारा चलता है, ठीक है। जैसे जंगलों से कोई कुछ लोग शहद निकाल के बेचते हैं या और भी कई काम ऐसे हैं जो जंगलों से ही उनका गुजारा भत्ता चलता है उनका, ठीक है। लिवलीहुड मिलता है। Keeping earth on earth cool, जो जंगल होते हैं वो अर्थ को कूल रखते हैं, ठंडा रखते हैं। कोजिंग रेनफॉल और रेनफॉल बारिश में मदद करते हैं जंगल। Bind soil particle, soil particle को आप बाइंड करके रखते हैं, यानी कि सॉइल इरोजन नहीं होता जहाँ पे जंगल ज़्यादा होते हैं। Help to raise the ground level water, ground level water को वो रेज करने में मदद करते हैं। प्रिवेंट फ्लड, फ्लड को बाढ़ से बचाते हैं, ठीक है, क्योंकि जहाँ पे ज़्यादा पेड़ होंगे वहाँ पे बाढ़ कम आएगी, क्योंकि पेड़ एक तरह से बाढ़ को रोक लेंगे, उसकी रफ्तार को रोक लेंगे, ठीक है। और ग्राउंड लेवल वाटर को भी वो इंक्रीज़ करेंगे, क्योंकि देखो पेड़ क्या करेंगे, पानी को चूसेंगे और वो पानी क्या चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, तो ग्राउंड लेवल जो वाटर का वो ऊँचा हो जाता है जंगलों से, ठीक है। मेजर टू प्रोटेक्ट फॉरेस्ट, तो मतलब आदमी क्या अभी जंगलों को काट भी रहे हैं, कुछ गलत फ़ायदा भी उठा रहे हैं जंगलों का, ठीक है। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करना चाहिए भाई? अफॉरेस्टेशन, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए। Each one plant one policy, ठीक है, और सभी को एक पेड़ लगाना चाहिए, इस पॉलिसी पे हमें चलना चाहिए। एफिशिएंट और जो जो पेड़ों से बनी जो भी चीज़ है उसका सोच समझ कर इस्तेमाल करना चाहिए, एफिशिएंट यूटिलाइजेशन करनी चाहिए, ठीक है। और वुड का जो सब्सटीट्यूट है उसका ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। जैसे आजकल पहले क्या होते थे, सारा चीज़ लकड़ी की ही बनती थी, ठीक है, मगर अब दरवाजे किसके बनने लग गए, अब दरवाजे अलग एल्यूमिनियम के भी बनने लग गए, मेटल के, ठीक है, अलग अलग टाइप के अब बनने लग गए। अब क्या आ गया भाई, अब वुड का यूज़ अब कम होने लगा, जितना पहले होता था अब उतना नहीं होता, ठीक है। तो लॉ ऑफ प्रोटेक्ट फॉरेस्ट, हमें ऐसे लॉ कानून बनाने चाहिए जिससे फॉरेस्ट क्या हो, प्रोटेक्ट हो सकें। Discouraging shifting cultivation, shifting cultivation क्या होती है कि भाई इसमें क्या होता है, जंगलों को साफ करके खेती की जाती है, ठीक है, फिर फिर उसको छोड़ दिया जाता है अगले साल, फिर और कहीं जंगल को साफ करके खेती की जाती है, फिर खेती कर ली, फसल ले ली, फिर उसको छोड़ दिया, फिर उस जंगलों को ऐसे बदलते रहते हैं, इसको बोलते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ठीक है। तो इस शिफ्टिंग कल्टीवेशन पे रोक लगानी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इससे फॉरेस्ट का क्या होता है, लॉस होता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ WILDLIFE। जो WILDLIFE है, जंगलों में जो जानवर है उनकी क्या इम्पोर्टेंस है। इम्पोर्टेंस क्या है, इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहता है हमारा, ठीक है। वाइल्ड एनिमल से क्या होता है भाई, टूरिज्म होता है और क्रिएट जॉब्स मिलती हैं। आ, देखते हैं ना जंगल सफारी घूमने जाते हैं लोग, उससे क्या होता है भाई, टूरिज्म होता है, वाइल्ड लाइफ देखने जाते हैं लोग और लोगों को क्या मिलती है, एक तरह से जॉब मिलती है। एनिमल बिहेवियर, आप देखते हो कि भाई जब कोई नेचुरल डिजास्टर आता है, जैसे कि भूकंप, अर्थक्वेक आता है या सुनामी आती है, तो जानवरों को पता लग जाता है और उनका बिहेवियर थोड़ा चेंज हो, हो जाता है। तो इस, इस इंफॉर्मेशन को, इस बिहेवियर को देखकर हम सतर्क हो सकते हैं और कई लोगों की जान बच सकती है। एक बार सुनामी आई थी, जब सुनामी आई थी तो अंडमान निकोबार में जो आदिवासी रहते हैं तो उनकी जान बच गई थी सिर्फ, और बाकी कई लोग उसमें मर गए थे। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि उन आदिवासियों ने क्या देख लिया, अभी जानवरों की हरकतें देख ली कि चेंज हो रही हैं, तो उन्हें आभास हो गया कि कुछ ना कुछ खतरा होने वाला है और वो ऊँची जगह पे चले गए, इससे उनकी जान बच गई, ठीक है। तो एनिमल का बिहेवियर चेंज हो जाता है जब कुछ भूकंप वगैरह या सुनामी वगैरह आती है, तो इसका फ़ायदा उठाकर हम क्या कर सकते हैं भाई, लोगों की जान बचा सकते हैं, ठीक है। Dead and decaying plant produce humus, और जो डेड, डेड प्लांट है, जो मर, कोई पेड़ पौधा जब मिट्टी में मिल जाता है या कोई एनिमल मिट्टी में मिल जाता है तो क्या होता है भाई, ह्यूमस प्रोड्यूस होता है, और ह्यूमस मिट्टी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। जो भी हम फसलें लगाते हैं या कोई भी चीज़ लगाते हैं तो उसके लिए ह्यूमस ज़रूरी है। ह्यूमस से जब ह्यूमस आ जाता है, ठीक है, मिट्टी में, गल, ह्यूमस मिलता कैसे है? जब पेड़ पौधे या जानवर गल, गलते सड़ते हैं और मिट्टी में मिलते हैं तो क्या बन जाता है? ह्यूमस मिलता है हमें। और ह्यूमस क्या करता है? मिट्टी की फर्टिलिटी को, उपजाऊ शक्ति को उसको बढ़ाता है, जिससे फसलें अच्छी होती हैं, ठीक है। Several step taken by government to conserve the wildlife. और गवर्नमेंट ने भी क्या लिए हैं भाई, स्टेप लिए हैं वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए। हंटिंग और पोचिंग को बैन कर दिया है, ठीक है। किलिंग और वाइल्ड लाइफ पनिशेबल ऑफेंस, अगर कोई मारेगा तो उसको क्या मिलेगा, दंड मिलेगा, इन जानवरों को मारेगा। नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ बनाए हैं किसको प्रोटेक्ट करने के लिए, जानवरों को, जंगली जानवरों को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। अब देखो आगे है नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होती है। नेशनल पार्क देखो, अब आदमी तो जंगलों को काटता चला गया, ठीक है, और फिर एक ऐसा टाइम आया कि भाई जंगल कम हो गए और जानवरों, जंगली जानवरों पर खतरा हो गया, वो लगभग ख़त्म से होने लगे, ठीक है। तो उसको आदमी ने फिर उनकी रक्षा करने के लिए नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बना दी, ठीक है। नेशनल पार्क क्या होता है? A national park is well defined area, एक एरिया है, ठीक है, जिसमें क्या भाई प्रोटेक्ट किया जाता है, किसको, वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट किया जाता है, जंगली जानवरों को, ठीक है। इसमें विजिटर कैन विजिट, विजिटर इसमें विजिट कर सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं, but no one right to use forest product, forest के किसी भी प्रोडक्ट का हम यूज़ नहीं कर सकते, फायरवुड नहीं, लकड़ी नहीं ले सकते, टिम्बर नहीं ले सकते वहाँ से, ठीक है, ये बिल्कुल मनाही होती है नेशनल पार्क में, ठीक है। अब बात आ गई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी इसी की तरह होता है पर थोड़ा सा इसमें अंतर होता है। It is a declared protected area, ये भी एक एरिया है, बहुत बड़ा एरिया है। लिमिटेड ह्यूमन, इसमें ह्यूमन एक्टिविटी थोड़ी बहुत हो सकती है, ठीक है। Hunting and cutting trees ban, hunting और शिकार करना और पेड़ों को काटना तो बिल्कुल बैन है, नहीं कर सकते। पीपल कैन कलेक्ट फायरवुड, इसमें से जो लोग हैं, ये बहुत बड़ा एरिया होता है, इसमें से लोग क्या कर सकते हैं भाई, फायरवुड ले सकते हैं, जलाने की लकड़ी ले सकते हैं और टिम्बर ले सकते हैं, टिम्बर भी लकड़ी होती है, ठीक है। मेडिसिनल हर्ब ले सकते हैं, दवाइयाँ वगैरह की जड़ी बूटियाँ ले सकते हैं, किसके लिए, मगर एक मॉडरेट अमाउंट में, ठीक है, एक मॉडरेट अमाउंट में ले सकते हैं, ज़्यादा नहीं ले सकते, ठीक है। Which can be used for, और वो किसके लिए, रिसर्च के लिए और एजुकेशनल पर्पज़ के लिए हम इसमें ले सकते हैं। यही वाइल्ड क्या भाई, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में फ़र्क है, ठीक है। तो ये हमारा लेसन हो गया कंप्लीट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना और कमेंट करके मुझे ये ज़रूर बताना है कि किस किस ने वीडियो पूरा देखा है और किस किस ने शेयर किया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।